नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मेरी जो भिंडी है इसमें दो तुड़ाई हो चुकी है। जब भिंडी में जब दो से तीन तुड़ाई आप कर चुकी हो या आप एक ही तुड़ाई किए हो, उस समय हमें उसमें कौन सी खाद डालनी चाहिए जिससे कि जो हमारी फसल है वो लगातार अच्छा उत्पादन देती रहे। क्योंकि इस समय जब दो तीन तुड़ाई हम कर रहे होते हैं, दूसरी तीसरी, उस समय पौधे का विकास भी साथ में हो ही रहा होता है, तो उसमें हमें उसमें कौन सी खाद डालनी चाहिए। साथ ही कुछ किसान भाइयों को कमेंट होता है कि फल कट जा रहा है, फट जा रहा है, टेढ़ा हो जा रहा है, फूल गिर रहा है, तो ये जो समस्या है इस समस्या पे भी बात करेंगे। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही उपयोगी जानकारी मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, जब आपकी भिंडी एक तुड़ाई से लेकर तीन तुड़ाई के बीच में हो, उस समय हमारे पौधे को काफ़ी ज़्यादा पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। उसमें हमें दो चीज़ यहाँ पे मुख्य है, पहला होता है नाइट्रोजन, दूसरा होता है फास्फोरस। ये तत्व तो हमें देने ही देने हैं, साथ ही हम पौधा अच्छे से विकास करें और जो सारे फल हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से आएँ, उसके लिए हमें उसमें डालेंगे सूक्ष्म पोषक तत्व। तो जब आपकी भिंडी इस अवस्था में है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो उस समय हमें उसमें लेना है एमिनो एसिड। एमिनो एसिड लेना है 200 सौ एम एल और हमें साथ में लेना है बारह इकसठ जीरो जीरो एन पी के पाँच सौ ग्राम और साथ में हमें लेना है सूक्ष्म पोषक तत्व 250 ग्राम। इन तीनों को, क्योंकि जो बारह इकसठ खाद है ये पूरी तरीके से पानी में घुलने वाली खाद है, तो आप इन तीनों को एमिनो एसिड बारह इकसठ जीरो और सूक्ष्म पोषक तत्व को पानी में घोल करके, दो लीटर पानी में घोल करके आप अपनी भिंडी की फसल पर छिड़काव कर दीजिए। किसान भाइयों ध्यान दें, वीडियो में बताई गई सारी जानकारी एक एकड़ के आधार पे है। आप इसका छिड़काव कर दीजिए ताकि आपकी जो भिंडी है वो लगातार अच्छे से फल देती रहे। साथ ही खरपतवार नियंत्रण करें और समय समय पर सिंचाई करते रहें। अब बात आती है जो किसान भाई कहते हैं कि हमारा फल टेढ़ा हो जा रहा है, फल कट जा रहा है, फूल गिर जा रहा है। किसान भाइयों, ये मुख्यतः रस चूसक कीट का प्रकोप होता है। अगर आपकी फसल में फल टेढ़ा हो रहा है, फल कट रहा है, फट रहा है या फूल गिर जा रहा है, तो ये रस चूसक कीट का प्रकोप हो सकता है। और जो दूसरी बात यहाँ पे हो सकती है वो है कैल्शियम और बोरान की कमी। तो इसके लिए हमें क्या करना है किसान भाइयों, इसके लिए हमें करना है कार्बेंडाजिम बारह परसेंट, साथ में मैंकोजेब तिरसठ परसेंट डब्ल्यू पी का हमें छिड़काव कर देना है। और उसके तीन से चार दिन जब हो जाएं तो उस समय हमें कैल्शियम और बोरान की कमी पूरा करना है। उसके लिए किसान भाइयों हमें लेना है चिलीटेड कैल्शियम, लगभग जो हम लेंगे वो सौ एम एल होगा, और साथ में हम लेंगे बोरान। बोरान की कमी पूरी करने के लिए हम लाएंगे टाटा सोलूआर, इसको आप 500 ग्राम ले लीजिए। इन दोनों को मिला करके आप छिड़काव कर दीजिए। ध्यान रखें, इसको आपको कार्बेंडाजिम और मैंकोजेब जो हमने बताया आपको, उसके तीन से चार दिन बाद छिड़काव करना है। इससे जो आपकी कमी है वो दूर हो जाएगी, फल भी अच्छे से आएंगे और अच्छा उत्पादन होगा। किसान भाइयों, साथ में खरपतवार नियंत्रण करें, क्योंकि जो कीट पतंगे होती हैं वो खरपतवार से ही ज़्यादा फैलती है, तो खरपतवार नियंत्रण करें, समय समय पर सिंचाई देते रहें। और अगर आपकी फसल में कोई समस्या आती है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करते रहें, मैं उसका पूरा रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। किसान भाइयों, भिंडी फसल पे अधिक जानकारी के लिए, जैसे भिंडी में लगने वाले रोग कौन कौन से हैं, ऐसी जानकारी के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर के भिंडी की खेती की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल में पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से रिलेटेड उपयोगी जानकारी लाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।